Hello friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक यूट्यूबर हैं और आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही अपने YouTube चैनल को मैनेज करते हैं, मतलब आप उस पर वीडियोस भी अपने मोबाइल फ़ोन से ही डालते हैं और उसे वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन में जाके अपने सारे YouTube वीडियोस को मैनेज करते हैं, अपने चैनल को मैनेज करते हैं, तो फ्रेंड्स आपने YouTube पर ये ज़रूर सर्च किया होगा कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से YouTube पर वीडियो कैसे अपलोड कर सकते हैं। और उन सारी वीडियोज़ में, मतलब अधिकतर वीडियोस में आपको यही बताया गया होगा कि आप अपने YouTube एप्लीकेशन के अंदर जाके वहाँ पे अपनी वीडियो अपलोड करें और फिर उसे वाई टी स्टूडियो में जाके मैनेज कर लें, मतलब उसकी सारी सेटिंग्स, जो भी टाइटल, टैग्स, डिस्क्रिप्शन है, वो सब आप वहाँ पे जाके सेट कर लें और आप बिल्कुल वैसा ही करते आ रहे होंगे और जाके अपनी वीडियो को YouTube एप्लीकेशन में अपलोड करते होंगे और फिर उसे वाई टी स्टूडियो में मैनेज करते होंगे। पर यह बिल्कुल ही गलत तरीका है, क्योंकि इसमें आप काफ़ी सारे फंक्शंस को मिस कर देते हैं, उसकी काफ़ी सारी एडवांस सेटिंग को मिस कर देते हैं। आप उसमें एंड स्क्रीन नहीं लगा सकते वाई टी स्टूडियो में, आप उसमें और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं। अगर आपका चैनल मोनेटाइज है तो आप उसमें मल्टीपल एड्स नहीं लगा सकते। अगर आप अपने वाई टी स्टूडियो से उसे मैनेज करना चाहें तो ये सारे फंक्शन आपको वहाँ पर नहीं मिलते, क्योंकि आप वहाँ पर सारी सेटिंग्स आप मैनेज नहीं कर सकते एक यूट्यूब वीडियो को अपलोड करते टाइम। और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आप उसमें सेटिंग्स नहीं कर सकते। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि 2022 में मोबाइल से YouTube पर वीडियोस अपलोड करने का बेस्ट तरीका क्या है, जिससे और आपको जो भी एडवांस सेटिंग है उसमें वो सारी सेटिंग्स आपको मिलेंगी जैसे डेस्कटॉप पे मिलती हैं। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो इसमें आपको मोबाइल से अपलोड करने के लिए यूट्यूब वीडियोस को आपको डायरेक्ट यूट्यूब एप्लीकेशन के अंदर नहीं जाना, ना ही वाई टी स्टूडियो में जाना है, आपको किसी भी एक ब्राउज़र के अंदर जाना है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप क्रोम ब्राउज़र लें या मोजिला लें, कोई भी एक आप ब्राउज़र लें, ब्राउज़र के अंदर जाएं, ठीक है। वहाँ पे आपको अपना, मैं यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे आपको ऊपर यहाँ पे सर्च पे लिखना है W W W dot YouTube dot com.
उसके बाद आपके सामने इस तरीके से ये खुल जाएगा, ठीक है। अपने चैनल के अंदर लॉगिन कर लेना है आपको। मैंने इसमें लॉगिन किया हुआ है तो ये इस तरीके से दिखा रहा है। उसके बाद यहाँ पे आपको टॉप राइट कॉर्नर में ये जो रेड आइकन एरो दिख रहा है ऊपर को, इसके ऊपर क्लिक करना है, या यहाँ पे आपको थ्री डॉट्स दिखाई देंगे उनके ऊपर क्लिक करना है। और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा नीचे डेस्कटॉप साइट का, तो इसे डेस्कटॉप साइट पे क्लिक करके ये आपके सामने डेस्कटॉप मोड में खुल जाएगा। जैसा आपको लैपटॉप या पीसी के ऊपर दिखाई देता है उसी तरीके से ये यहाँ पे खुल जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं आपको इसे जूम करके दिखाता हूँ। ऊपर ये ऑप्शन दिखाई देगा अपलोड वीडियो का, ये प्लस वाला आइकन, इस पे आपको यहाँ पे अपलोड वीडियो पे क्लिक करना है जैसे आप डेस्कटॉप में करते हैं। इस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आएगा, आपको कंटिन्यू टू स्टूडियो पे रखना है। उसके बाद आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं डेस्कटॉप में भी इसी तरीके से आता है। अब यहाँ पे जो सिलेक्ट फाइल का बीच में ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके जो भी वीडियो आप अपलोड करना चाहें वो यहाँ से अपलोड करनी है आपको। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद आप फाइल्स में से जा सकते हैं, कैप्चर कर सकते हैं, ठीक है। मैं फाइल्स में जाके अपलोड कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे वो अपलोड हो जाएगी। तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं। यहाँ पे शो मोर पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं काफ़ी सारे ऑप्शन हैं, ऑटोमेटिक चैप्टर्स हैं, टैग्स लगा सकते हैं। यहाँ से भी आप लाइसेंसिंग है, अपनी लाइसेंसिंग कर सकते हैं, एलो एम्बेडिंग, ये पब्लिश टू सब्सक्रिप्शन फीड जैसा डेस्कटॉप पे दिखाई देता है वो सारे फंक्शन आपको यहाँ पे एक एक सेटिंग को आप मैनेज कर सकते हैं जो आपके वाई टी स्टूडियो में आप नहीं कर सकते ये सारे फंक्शन। और अगर आपका चैनल मोनेटाइज है तो वहाँ पे आप मोनेटाइज भी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे वीडियो एलिमेंट्स हैं, इस पर हम क्लिक करेंगे तो वीडियो एलिमेंट्स में आप देख सकते हैं यहाँ पे आप सब टाइटल लगा सकते हैं, एंड स्क्रीन लगा सकते हैं, I card लगा सकते हैं। ये सब आप वहाँ पे मैनेज नहीं कर सकते थे, लेकिन आप यहाँ पे इस ब्राउज़र के अंदर ये सारी चीज़ अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर मैनेज कर सकते हैं और अपनी वीडियो को सही से अपलोड कर सकते हैं। तो ये एक नया तरीका है, अच्छा तरीका है और बेस्ट तरीका है, ठीक है। ये आपका जेन्युइन तरीका है। इससे आपको जैसा पीसी पे आप कोई भी अपनी वीडियो को अपलोड करता है उसी तरीके से आप यहाँ पे अपने मोबाइल फ़ोन से कर सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने आपको समझाने के लिए कोई भी एक रैंडम वीडियो यहाँ पे सिलेक्ट करी थी, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे आप पीसी में सेटिंग्स कर सकते हैं वैसे ही आप अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर भी यहाँ पे सारी सेटिंग्स कर सकते हैं इसकी। तो इस तरीके से आप सही तरीके से, और ये सबसे अच्छा तरीका है मोबाइल से अपनी यूट्यूब वीडियोस को अपलोड करने का अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर।
तो फ्रेंड्स, आपने अब ये अच्छे से सीख लिया होगा कि मोबाइल से YouTube पर वीडियोस अपलोड करने का सबसे अच्छा और बेहतरीन तरीका क्या है, एक प्रोफेशनल वे क्या है जिससे आप अपनी वीडियोस को अपने YouTube चैनल पे अपने मोबाइल फ़ोन से ही अपलोड कर सकते हैं और उन्हें मैनेज भी अच्छे से कर सकते हैं। तो अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड आपको कोई क्वेरी है, कोई भी क्वेश्चन है आपके माइंड में, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। Thank you.